नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त और होस्ट हरीश लालवानी। आज हम आर्क कमांड के सभी टूल्स के बारे में जानेंगे और इसे सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आर्क कमांड का शॉर्टकट है ए। आप जैसे ही ए पे क्लिक करेंगे तो आपका आर्क कमांड आ जाएगा और इससे आप कैसे भी आर्क बना सकते हैं। लेकिन इसमें भी हमारे पास कई सारे ऑप्शंस हैं, तो एक एक करके हम ऑप्शंस को सीखते हैं। सबसे पहले हम आर्क कमांड पे ड्रॉप डाउन एरो पे क्लिक करते हैं तो सबसे पहले आ रहा है थ्री पॉइंट। यहाँ पे आप थ्री पॉइंट्स का यूज़ करके आर्क बना सकते हैं। इसके लिए मैं एक उदाहरण लेता हूँ, जैसे फ़िलहाल मैं एक पॉलीगॉन टूल को सिलेक्ट करता हूँ। इसके बारे में हम डिटेल में आगे चल के जानेंगे। फ़िलहाल चूँकि आर्क का यूज़ करना है इसलिए हम इसे देख लेते हैं। यहाँ पे पॉलीगॉन में लिखा हुआ एंटर नंबर ऑफ साइड्स। मान लीजिए मुझे ट्रायंगल बनाना है तो मुझे नंबर ऑफ साइड्स तीन लिखनी है। अगर रेक्टेंगल बनाना है तो नंबर ऑफ साइड्स चार लिखनी है। पॉलीगॉन बनाना है तो पाँच लिखनी है। फिलहाल मैं ट्रायंगल बना रहा हूँ तो नंबर ऑफ साइड्स तीन करके एंटर कर रहा हूँ और ये हमने एक ट्रायंगल बना लिया। अब हम आते हैं Arc tool पे। यहाँ पे थ्री पॉइंट पे क्लिक करते हैं हम। अब हमें तीन पॉइंट को सिलेक्ट करके आर्क बनाना है। अब तीन पॉइंट हम कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं ट्रायंगल के सेंटर के तीन पॉइंट सिलेक्ट करता हूँ। ये देखिए, ये मैंने ट्रायंगल के सेंटर के तीन पॉइंट सिलेक्ट किए तो एक आर्क यहाँ बन गया। ये अंदर का हम डिज़ाइन देखें तो ड्रॉप की तरह दिख रहा है। अब इसी की जगह मैं इसी थ्री पॉइंट Arc tool से मान लीजिए ये बाहर के तीन पॉइंट सिलेक्ट करता हूँ तो ये देखिए बाहर की तरफ आर्क बन गया। इसी की जगह मान लीजिए मैं वापस Arc tool पे आता हूँ और इस थ्री पॉइंट टूल से यहाँ पे क्लिक किया, ट्रायंगल का सेंटर सेलेक्ट किया और यहाँ का एंड पॉइंट सेलेक्ट किया। तो आप देखिए कितना अच्छा सिमेट्रिकल डिज़ाइन बन रहा है। आप थ्री पॉइंट टूल से कोई भी तीन अलग अलग पॉइंट सेलेक्ट करके आर्क को ड्रॉ कर सकते हैं और वही चीज़ हम, हमने यहाँ पर करके देखी है। अब हम आगे चलते हैं। सेकंड है स्टार्ट, सेंटर और एंड। तो अभी जो हमने यूज़ किया थ्री पॉइंट, उसमें भी हमने यही किया कि एक स्टार्ट पॉइंट, सेंटर पॉइंट और एंड पॉइंट दिया। तो फिर इन दोनों टूल्स में क्या अंतर है, हम इसी अंतर को सीखेंगे। इसके लिए मैं समझाने के लिए सबसे पहले लाइन टूल से एक शेप बना लेता हूँ। ये मैंने शेप बना लिया। अब अपन इस टूल को लेते हैं। आर्क का यह नियम है कि ये हमेशा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही आर्क बनाता है, यानी घड़ी के कांटों की विपरीत दिशा में। तो अगर मुझे ऐसे कर्व बनाना है तो ऐसे बनाना है तो ये एंटी क्लॉकवाइज बनेगा, तो इसका स्टार्ट पॉइंट ये आएगा, सेंटर ये आएगा, सेंटर ये आएगा और एंड ये आएगा। लेकिन अगर मुझे यहाँ नीचे की तरफ बनाना है तो ये एंटी क्लॉकवाइज चलता है, तो स्टार्टिंग पॉइंट मुझे इसे देना पड़ेगा। तो हम करके देखते हैं। सबसे पहले ऊपर क्लिक करते हैं, start point, centre point, end point. तो ये देखिए इसने एंटी क्लॉकवाइज बनाता है तो इसने ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर आर्क बना लिया। अब मान लीजिए मुझे नीचे की तरफ बनाना है, आर्क पे आए, स्टार्ट सेंटर एंड वाला सिलेक्ट किया, फर्स्ट पॉइंट इससे सिलेक्ट किया, सेकंड पॉइंट ये और थर्ड पॉइंट इससे सिलेक्ट किया, तो ये देखिए बाहर की तरफ बन गया। आगे चलते हैं। नेक्स्ट इसके अंदर है स्टार्ट, सेंटर और एंगल। हम यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लेते हैं, स्टार्ट, सेंटर और एंगल को। यहाँ पे मैंने क्लिक किया, start point, second centre मुझे उस आर्क का सेंटर यहाँ पे चाहिए तो ये सेंटर पॉइंट कर लिया और इसके बाद एंगल, मान लीजिए मैं यहाँ पे 145 का एंगल ले लेता हूँ, एंटर करता हूँ, तो अब ये हमारा आर्क बन गया है। इसको हम कैसे चेक करेंगे, यहाँ लाइन टूल पे लिया हमने और इसका फर्स्ट पॉइंट किया, जहाँ पे हमने सेंटर सेलेक्ट किया था वहीं सेंटर बना और इसका एंड पॉइंट पे क्लिक कर दिया। अब इसका अगर हम एंगल चेक करते हैं ये एंगुलर टूल के द्वारा, तो ये फर्स्ट लाइन, सेकंड लाइन, और अगर हम यहाँ चेक करते हैं तो ये देखिए 145 एंगल आया। तो आपने जो भी स्टार्ट पॉइंट दिया उसके बाद सेंटर आपको डिसाइड करना पड़ेगा और फिर आपको कितने डिग्री का आर्क चाहिए वो आप डाल देंगे तो आपका ये आर्क बन जाएगा। क्लियर? आगे चलते हैं। यहाँ पे अगला है स्टार्ट, सेंटर और लेंथ। यहाँ पे हमने क्लिक किया, स्टार्ट पॉइंट पे मैंने पॉइंट पे क्लिक किया। अब आ रहा है specify centre point of arc, ये मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया सेंटर पॉइंट देने के लिए। अब मुझे लेंथ देनी है, मान लीजिए मैं लेंथ इसकी 125 दे देता हूँ, एंटर करता हूँ तो ये हमारा आर्क बन गया। अब ये जो 125 लेंथ दी है ये किस चीज़ की लेंथ है, तो ये इस आर्क के फर्स्ट पॉइंट से एंड पॉइंट के बीच की लेंथ है, न कि इस आर्क की लाइन की। चेक कर लेते हैं, यहाँ पे हम अलाइंड पे आते हैं, इसके फर्स्ट पॉइंट पे क्लिक करते हैं और इसके दूसरे एंड पॉइंट पे क्लिक करते हैं और इसे चेक करते हैं तो ये देखिए जो 125 था इसके दोनों एंड पॉइंट्स के बीच की लेंथ को डिसाइड करता है। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे जो आर्क है स्टार्ट, सेंटर और length, specify start point of arc, तो हम कहीं पर भी क्लिक कर देते हैं स्टार्ट पॉइंट पे। Specify centre point of arc, centre point के लिए मान लीजिए मैंने यहाँ पे रेंडमली क्लिक कर दिया। स्पेसिफाई लेंथ ऑफ कॉर्ड, क्या लेंथ चाहिए, मान लीजिए मैं इसको 120 क्लिक करके एंटर कर देता हूँ तो ये हमारा आर्क बन गया। अब ये जो 120 हमने किया है ये किस चीज़ की लेंथ है, तो ये इस आर्क के दोनों एंड पॉइंट्स के बीच की लेंथ है। चेक करके देखते हैं। यहाँ पर आके हम अलाइंड पे क्लिक करते हैं, इसके फर्स्ट पॉइंट पे क्लिक करते हैं और एंड पॉइंट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखते हैं तो ये देखिए इसके फर्स्ट और लास्ट पॉइंट यानी दोनों एंड पॉइंट्स के बीच की लेंथ यहाँ से हम सेट कर सकते हैं। अगला है इसके अंदर स्टार्ट एंड एंगल, यह भी सेम वैसा का वैसा ही जैसा अभी हमने देखा था। यहाँ स्टार्ट, सेंटर और एंगल था, यहाँ पे स्टार्ट, एंड और एंगल है। यूज करके देखते हैं। यहाँ पे हमने क्लिक किया, specify start point of arc, ये हमने कहीं भी क्लिक कर दिया। Specify end point of arc, आपको जहाँ से जहाँ तक के बीच का आर्क चाहिए वो सिलेक्ट किया। स्पेसिफाई एंगल, अब यहाँ पे एंगल मैं डाल देता हूँ। मान लीजिए मैंने इसको 60 का एंगल डाला और एंटर कर दिया तो ये 60 का एंगल बन गया। इसे हम चेक करते हैं, क्लिक क्लिक क्लिक, और यहाँ से हम एंगुलर पे आते हैं, फर्स्ट लाइन, सेकंड लाइन और एंगल चेक करते हैं तो ये 60 का। तो सेम यही चीज़ यहाँ पर भी दिख रहा है। नेक्स्ट आर्क है इसके अंदर स्टार्ट, एंड और डायरेक्शन। इसको समझने के लिए सबसे पहले मैं लाइन टूल से एक लाइन बना लेता हूँ, इसी एक और लाइन नीचे भी बना लेता हूँ।
अब इस Arc tool को लेते हैं, स्टार्ट एंड डायरेक्शन। अब अगर जनरली हम आर्क बनाते हैं तो एंटी क्लॉकवाइज बनाते हैं, एंटी क्लॉकवाइज बनता है, है ना। यहाँ पे मैं किसी भी पॉइंट पे क्लिक कर देता हूँ, एक पॉइंट, सेकंड पॉइंट पे क्लिक किया। अब वो आर्क किस डायरेक्शन में बनाना है, अगर मुझे राइट साइड में आर्क बनाना है तो राइट साइड की तरफ मेरा कर्सर लेके जाऊँगा, और ये आर्क लेफ्ट साइड में बनाना है तो लेफ्ट साइड की तरफ लेके जाऊँगा। तो ये देखिए मैंने लेफ्ट साइड पे लिया तो ये बन गया। अब ऐसा कैसे आर्क मुझे यहाँ पे बनाना है, इसका एक फर्स्ट पॉइंट पे सेलेक्ट किया, सेकंड पॉइंट पे क्लिक किया। अगर मैं अंदर की तरफ बनाना चाहूँ तो इधर दे दूँगा, और ये डायरेक्शन इधर बनाना चाहूँ तो लेफ्ट साइड में कर्सर ले जाऊँगा। तो इस तरह से आप स्टार्ट एंड और डायरेक्शन सेलेक्ट करके आप अपने आर्क से डिज़ाइन बना सकते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं। अगला ऑप्शन है स्टार्ट एंड रेडियस। इसके लिए हम एक लाइन कमांड से लाइन खींच लेते हैं, अगेन एक लाइन और खींच लेते हैं। अब हम इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं, स्टार्ट एंड रेडियस। ये मैंने फर्स्ट पॉइंट सिलेक्ट किया, लास्ट पॉइंट सिलेक्ट किया। मान लीजिए मैं इसको 170 कर देता हूँ एंगल और एंटर कर देता हूँ। अगला वापस इसी ऑप्शन को लेता हूँ, स्टार्ट एंड रेडियस, और यहाँ पे हम सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे रेडियस ऑफ आर्क 30 कर देता हूँ, 30 कर दिया। अब हम चेक करते हैं रेडियस को, तो यहाँ पर आए और रेडियस पे क्लिक किया, इसको सिलेक्ट किया, तो ये देखिए 170 की रेडियस हमने की थी। ये देखिए 170 की रेडियस यानी यहाँ से लेकर और यहाँ तक की लेंथ है इसकी। अब हम इसकी रेडियस चेक करते हैं, तो उसके लिए वापस इस रेडियस टूल पे आए, इस पर क्लिक किया और यहाँ बाहर क्लिक करके छोड़ दिया। तो ये देखिए इसकी रेडियस 30 की है जो अभी हमने लास्ट में दी थी, और इसकी रेडियस 170 है जो हमने स्टार्टिंग में दी थी। क्लियर है? नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, सेंटर स्टार्ट एंड, क्लिक करके देख लेते हैं। इसके लिए हम पहले एक, एक पॉलीगॉन शेप ही बना लेता हूँ। ये हमने कुछ शेप बना लिया। अब मुझे यहाँ पे आर्क बनाना है, तो यहाँ पर आए सेंटर स्टार्ट एंड। सबसे पहले मैं सेंटर पॉइंट लेता हूँ, फिर स्टार्टिंग पॉइंट लेता हूँ और उसके बाद फिर एंडिंग लेता हूँ। तो हमने देखा था ये हमेशा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलता है, इसलिए स्टार्ट पॉइंट हमने ये लिया तो यहाँ से ही आ गया। अगर हम इसका जस्ट अपोजिट करते तो क्या होता, तो चूंकि ये स्टार्ट पॉइंट होता तो ये हमेशा एंटी क्लॉकवाइज बनता है, तो ये हमारा आर्क ऊपर की तरफ बनता। करके देखते हैं। सेंटर स्टार्ट एंड, सबसे पहले मैंने सेंटर पॉइंट लिया, स्टार्ट पॉइंट हमने पहले अब इसको रखा है और एंड पॉइंट अब इसको रखते हैं, तो ये आर्क हमारा ऊपर की तरफ बन गया। क्लियर। सेंटर स्टार्ट एंगल यहाँ पे आते हैं। मान लीजिए हम इस पॉलीगॉन का सेंटर पॉइंट इससे सेलेक्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमें सेंटर लेना है, सेंटर पे क्लिक किया। अब स्टार्ट पॉइंट मान लीजिए मुझे यहाँ से करना है, यहाँ पे क्लिक किया। अब आ रहा है स्पेसिफाई एंगल। अब यहाँ पे मैं एंगल दे देता हूँ। मान लीजिए मैं यहाँ से 90 डिग्री का एंगल दे देता हूँ, 90 एंटर। अब ये देखिए हमारा 90 डिग्री का हो गया। इसको चेक करना है तो हम लाइन टूल लेंगे, मिलाया, और अब अगर हम इस एंगल टूल से चेक करते हैं, फर्स्ट लाइन लास्ट लाइन, ये 90 डिग्री। क्लियर। तो आप यहाँ पे पहले सेंटर पॉइंट देके स्टार्ट पॉइंट देंगे और जो भी एंगल देंगे तो वहाँ से उतने एंगल का हमारा आर्क बन जाएगा। ओके, अगला है सेंटर स्टार्ट और लेंथ। मान लीजिए मैंने ये सेंटर पॉइंट पे क्लिक किया, स्टार्ट पॉइंट मुझे यहाँ पर क्लिक किया। अब लेंथ में जितनी रखना चाहूँ, मान लीजिए यहाँ से मैं 200 की लेंथ रखता हूँ, तो ये 200 की लेंथ रखी। अब यहाँ से हम चेक करते हैं फर्स्ट पॉइंट और ये लास्ट पॉइंट। अब इसको साइज देखें तो 200, तो इस तरह से। और जहाँ वो हमने सेंटर देखा था तो सेंटर पॉइंट कौन सा है इसका, आर्क पे क्लिक करते हैं तो ये अपने आप इसका सेंटर पॉइंट शो कर देता है। ये देखिए, क्लियर। आगे चलते हैं, अगला और लास्ट ऑप्शन आर्क के अंदर लास्ट ऑप्शन है कंटिन्यू। ये कंटिन्यू किस तरह से काम करता है, मान लीजिए मैं Arc tool का कोई भी ऑप्शन ले लेता हूँ, जैसे 3 पॉइंट लिया, ये हमने कोई आर्क बना लिया। अब मैं यहाँ पर आके लास्ट वाले पे आता हूँ कंटिन्यू, तो जो भी हमने लास्ट पॉइंट छोड़ा था वो वहीं से सिलेक्शन होके और नया आर्क बन जाएगा। मान लीजिए जैसे मैंने ये बनाया, क्लिक करके स्केप हो गया। वापस मैं अगर आर्क पे आके और कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ तो ये उसी पॉइंट से जुड़ के और वापस एक नया आर्क क्रिएट कर देगा। तो इस तरह से आप कंटिन्यू का यूज़ करके लास्ट पॉइंट से आर्क को वापस कंटिन्यू कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ आर्क के हमारे सारे ऑप्शंस पूरे हुए। अब कल हम इसके आगे के टूल्स देखेंगे। धन्यवाद।